Chat का opposite word kya hota है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Chat का मतलब होता है बातचीत करना या बोलना या बातें करना। तो इसका उल्टा हो सकता है चुप रहना। तो चुप रहना को या चुप्पी को English में आप mute या silence कह सकते हैं, mute या silence. तो जैसे कि आप ये कह सकते हैं we spend time chatting with each other, यानी कि हम एक दूसरे के साथ बातचीत करते हुए समय बिताते हैं। तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं we spend time in silence with each other, यानी कि हम एक दूसरे के साथ चुप्पी में समय बिताते हैं या चुप रहते हुए समय बिताते हैं। या फिर आप इस तरीके से भी कह सकते हैं don't chat, यानी कि बातचीत मत करो, कीप योर सेल्फ mute, अपने आप को चुप रखो।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब hindi और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।